हेई, वेलकम बैक्त यॉर चैनेल, इन टोड़ेज वीडियो आई विल टेल यू आउ टो एनवेल आटो कॉल रेकोडिंग, यानि कि इस दिभाइस में कॉल रेकोडिंग कैसे करें, दोस्तो कॉल रेकोडिंग करने के लिए सबसे पहले फॉन डालर में जाईए, फॉन डालर ओ रेकोर्डिंग शुरू होने से पहले दोनों साइट पे ओर्डिंग नोनिफिकेशन सुनाए देते हैं कि एक कॉल रेकोर्ड किये जा रहा है अगर आप इससे बंद करना चाहते हैं तो इस वीडियो का डेस्क्रिप्शन चेक कीजिए दोस्तो ऑटोमेटिक कॉल रेकोर्ड करन सो नहीं हो रहा है तो प्लेस्टोर में जाके इसका लेटेस्ट वर्षन अपडेट कर लेना साथ ही साथ फोन डालाए अप्लिकेशन का सभी डेटा एक बर क्लियर कर दीजिए डेटा क्लियर करने से कोई भी कॉन्टाक्ट डिटेल्स और कॉल एस्टी रिलीड नहीं होगा अप्लिक ट्रियर फोन में जब अन्वन नंबर से कॉल आएगा और ऑटोमेटिक रेकॉड किया जाएगा। सबसे पहले इसके बाद चूज एक कॉन्टाक में जाके जिए-जिस कॉन्टाक का क्ल आटो रेकॉड करना चाहते है उसे सीलेट करिये चाहे तो आप माल्टिबल क को एड कर सकते हैं Google phone डालर में बिना contact number select किये आप उसका auto call record नहीं कर सकते हैं इसलिए अगर आपको जुरूत है तो एक एक करके सभी contact number select करना पड़ेगा आप यहां से बैक आई है डिलीट रेकोडिंग बाइडिफॉल्ट आपके फोन में never select रहेगा मदलब हमारे फोन में recorded call कब ही नहीं डिलीट होगा अगर आप call recording आटमेटिक डिलीट करना चाहते हैं तो इन में से 7 days 14 days और 30 days सूज कर सकते हैं delete all recording now इस पे क्लिक करते ही सभी call recording तुरंत डिलीट हो जाएगा दोस्तो इसमें recorded call गोगल डायलर के अंदर ही श्टोर होता है call recording सुनने के लिए recent call list में उस नामबर पर टैप करना है फिर history में जाके सारे recording details देख सकते हैं अब call record प्ले कीजिए या share बटम पर क्लिक करके इस फाइल को और ब्लुटूथ के थ्रू दूसरे फोन में भी भेश सकते हैं दोस्तों उम्मीद करते हूं कि ए वीडियो आपके लिए बहुत हेलफू धा हम तिस वीडियो को लाइक करके हमरा चैनल सबस्क्राइब करना ना बूलें